हेलो भाइयों, welcome to Sprint Wheels. और आज हम आए हैं Samara Honda Mayapuri में और Honda City VX देखने वाले हैं, जो कि I think most affordable गाड़ी है जिसमें ADAS मिल जाता है। बाकी अगर आपको कोई भी होंडा की गाड़ी के रिगार्डिंग क्वेरी हो या कोई बुकिंग करानी हो तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलो अंदर चलते हैं। तो ये रही हमारे साथ Honda City VX manual, जो कि टॉप से एक नीचे वाला मॉडल है। मैनुअल में इसमें हमें चार वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं, S V, V, V X और जेड एक्स। और इस वाले VX manual variant के प्राइस की बात करें तो ये आ जाता है 13.6 लैक्स के अराउंड एक्स शोरूम और ऑन रोड 15.6 लैक्स तक पड़ता है। तो अब कंप्लीट वॉक अराउंड करते हैं गाड़ी का और देखते हैं क्या कुछ features मिलते हैं इसमें हमें। फ्रंट से कुछ ऐसे लुक मिलते हैं जहाँ पे सेंटर में हमें होंडा का लोगो मिल जाता है, प्लस ऊपर की साइड होंडा की सिग्नेचर क्रोम स्ट्रिप आ जाती है और फेसलिफ्ट मॉडल में ये नई ग्रिल देखने को मिलती है। प्लस कम्प्लीटली हैलोजन सेटअप आता है जहाँ पे हाई बीम रिफ्लेक्टर बेस्ड है, लो बीम प्रोजेक्टर और इंडिकेटर, प्लस ऊपर डीआरएल आ जाता है। नीचे की side reflector based halogen fog lamps मिल जाते हैं और ग्राउंड क्लियरेंस देखें तो 165 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। तो ओवरऑल फ्रंट लुक काफ़ी बढ़िया निकल के आती है इसकी। अब इंजन देखें तो एक बार बोनट ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हमें इसका 1.5 लीटर का 4 cylinder naturally aspirated petrol engine मिल जाता है, जो कि 119 bhp और 145 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। बाकी नीचे की साइड देखें तो अंडर बॉडी कवरिंग मिल जाती है और ऊपर इंसुलेशन भी दी गई है। साथ ही में बोनट वेट देखें तो अच्छा खासा वेट मिल जाता है बोनट में, तो होंडा कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है बिल्ड क्वालिटी में। साइड प्रोफाइल कुछ ऐसे देखने को मिलते हैं जहाँ पे 4574 mm की लेंथ और 2600 mm का व्हील बेस आ जाता है। डायमंड कट अलॉय व्हील्स आ जाते हैं इसमें, जिनकी प्रोफाइल है 185 60 R fifteen, तो 15 इंचेस के व्हील्स आ जाते हैं। साथ ही में ऊपर देखें तो आर वी एम पे टर्न इंडिकेटर देखने को मिलता है, डोर हैंडल पे हमें रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। प्लस ऊपर देखें तो यहाँ सनरूफ आ जाती है और शार्क फिन एंटीना मिलता है और क्रोम बिडिंग नहीं आती है इसमें। प्लस फ्यूल टैंक की बात करें तो इसमें 40 लीटर्स का फ्यूल टैंक आता है, जो कि अंदर से ही ओपन होता है। रियर से काफ़ी ज़बरदस्त लुक देखने को मिलता है हमें, जहाँ पे सेंटर में होंडा का लोगो आ जाता है, लेफ्ट साइड सिटी की बैजिंग और दूसरी तरफ देखें तो आई वी टेक की बैजिंग आ जाती है और कोई भी वेरिएंट की बैजिंग नहीं मिलती है। इधर चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आ जाते हैं और नीचे देखें तो यहाँ रिफ्लेक्टर्स आ जाते हैं। प्लस ऊपर की side high mounted stop lamp और डिफॉगर भी मिल जाता है। अब बूट देखें तो इसमें अच्छा खासा बूट स्पेस मिल जाता है, बिल्कुल प्रैक्टिकल है और एग्जैक्ट कैपेसिटी इसकी 506 लीटर्स है। नीचे की तरफ देखें तो स्पेयर व्हील इसमें स्टील रिम आता है 15 इंचेस का ही और यहाँ जैक मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि स्पेयर व्हील जो है वो बाकी टायर्स के बराबर का साइज़ का ही है।
तो अब बाकी की बात हम अंदर चल के करते हैं इंटीरियर की। ओवरऑल इंटीरियर लेआउट देखें तो कुछ ऐसा मिल जाता है जो कि काफ़ी सटल और प्रीमियम लगता है। बाकी मटेरियल्स देखें तो यहाँ पे मोस्टली जगह हार्ड प्लास्टिक ही मिलता है, बट यहाँ पे पियानो फिनिश मिल जाती है और यहाँ पे थोड़ी लेदर फिनिश आ जाती है। बाकी डोर पे देखें तो यहाँ पे चारों पावर विंडोज़ के कंट्रोल मिल जाते हैं और ड्राइवर साइड वाली ऑटो अप डाउन है। यहाँ पे हमें लॉक अनलॉक का बटन मिल जाता है और ये ओ आर वी एम के कंट्रोल्स। प्लस इधर ये देखें तो पूरी फैब्रिक फिनिश आ जाती है और डोर हैंडल क्रोम में मिल जाता है। और स्टीयरिंग व्हील कुछ ऐसा मिल जाता है जिसमें लेफ़्ट साइड हमें मीडिया कंट्रोल्स मिल जाते हैं और साथ ही में लेफ़्ट साइड ही एम I D के कंट्रोल्स दे रखे हैं जो कि यहाँ से हम टॉगल कर सकते हैं, और राइट साइड क्रूज़ कंट्रोल के स्विचेस दे रखे हैं। अब एम I D देखें तो एनालॉग एम I D आती है, लेफ़्ट साइड टैकोमीटर और राइट साइड स्पीडोमीटर आ जाता है और सेंटर में छोटा सा एक डिस्प्ले दे रखा है टी एफ टी। बाकी इस साइड हमें वाइपर कंट्रोल्स मिल जाते हैं, इस वाले वेरिएंट में ऑटोमेटिक वाइपर्स नहीं आते हैं और इस साइड इंडिकेटर और हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स आ जाते हैं जो कि ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स आ जाते हैं। और यहाँ पे पीछे आप देख सकते हैं इल्यूमिनेशन के कंट्रोल दे रखे हैं और इस side engine start stop button आ जाता है। और यहाँ पर देखें तो ट्रैक्शन कंट्रोल और हेडलाइट लेवलर का स्विच आ जाता है। और स्टीयरिंग व्हील की एडजस्टेबिलिटी की बात करें तो ये दोनों रीच और रेक के लिए एडजस्टेबल है, जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़ है। honda city में हमें vx वेरिएंट से ही ADAS देखने को मिल जाते हैं, जिसका कैमरा यहाँ पर प्लेस है और रेडार वगैरह का सिस्टम नहीं है इसमें, सिर्फ कैमरे से ही ऑपरेट होता है ये। और इसके कंट्रोल्स एम I D में ही दे रखे हैं जो कि यहाँ से हम टॉगल कर कर सकते हैं। Lane departure warning, front collision warning, ये सब यहाँ से हम एक्टिवेट कर सकते हैं। अब डिस्प्ले पे आ जाएँ तो एट इंच का डिस्प्ले आ जाता है इसमें, जो कि Android Auto, Apple CarPlay wireless support करता है। बाकी उसके अलावा ज़्यादा कुछ चीज़ें हैं नहीं इसमें, फ़ोन कनेक्ट करने के बाद ही सब कुछ ऑपरेट होता है। यहाँ पे हैज़ार्ड लाइट का स्विच आ जाता है, नीचे की तरफ ऑटोमेटिक एसी आ जाता है इसमें, जो कि यहाँ से ब्लोअर स्पीड एडजस्ट हो जाती है और इधर से टेम्परेचर एडजस्ट हो जाता है। नीचे की तरफ देखें तो 12 वोल्ट का सॉकेट आ जाता है, एक यूएसबी चार्जिंग पोर्ट और एक यूएसबी नॉर्मल पोर्ट फ़ोन वगैरह कनेक्ट करने के लिए। यहाँ थोड़ी स्पेस मिल जाती है फ़ोन वगैरह रखने के लिए और यहाँ दो कप होल्डर आ जाते हैं। गियर लीवर कुछ ऐसा मिल जाता है जिसमें छः गियर आ जाते हैं और रिवर्स के लिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा पुश करके रिवर्स लग जाता है। यहाँ हैंड ब्रेक आ जाती है, थोड़ी सी स्पेस मिल जाती है। प्लस आर्म रेस्ट स्लाइडेबल नहीं है बट स्टोरेज आ जाती है इसमें भी। अब यहाँ देखें तो यहाँ पे मैनुअल I R V M मिल जाता है डे नाइट वाला। यहाँ पे सनरूफ के कंट्रोल्स आ जाते हैं और इधर लाइट वगैरह के कंट्रोल्स। इधर देखें तो यहाँ वैनिटी मिरर मिल जाता है, लाइट नहीं है इसमें, और इस साइड भी सेम ही चीज़ मिल जाती है। अब सनरूफ इसमें वन टच आ जाती है जो कि पूरी एक बारी में ओपन हो जाती है। साइज़ भी इसका डिसेंट है एक सिडान के हिसाब से, छोटा साइज़ तो नहीं कहेंगे, बस ये इतनी ओपन होती है और वन टच में क्लोज हो जाती है। ब्लाइंड इसका मैनुअली ऑपरेट करना पड़ता है।
अब सीट्स देखें तो सीट्स इसमें फैब्रिक आ जाती हैं जो कि काफ़ी कंफर्टेबल हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है। तो ड्राइवर साइड वाली सीट में अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ और फिर पीछे चल के स्पेस वगैरह देखते हैं कितना कुछ मिल जाता है। अब ड्राइवर साइड वाली सीट मेरे हिसाब से एडजस्ट है और मेरी हाइट फाइव एट है तो उस हिसाब से इतना कुछ नी रूम मिल जाता है जो कि काफ़ी बढ़िया है। हेड रूम में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपकी हाइट सिक्स या सिक्स से ऊपर है। बाकी कंफर्ट बहुत ही बढ़िया मिल जाता है, सीट्स बहुत कंफर्टेबल है और रिक्लाइन एंगल भी काफ़ी बढ़िया है। अमेनिटीज़ की बात करें तो यहाँ पे एसी वेंट्स मिल जाते हैं सेंटर में, नीचे की तरफ दो ट्वेल्व वोल्ट के सॉकेट मिल जाते हैं, कोई यूएसबी पोर्ट नहीं दिया गया है जो कि काफ़ी बड़ा ड्रॉबैक है। इस साइड देखें तो यहाँ पे भी फैब्रिक फिनिश वगैरह पूरी आ जाती है, पावर विंडो के कंट्रोल और क्रोम डोर हैंडल आ जाता है। इस साइड रिट्रैक्टेबल वाला ग्रैब हैंडल मिल जाता है, साथ ही में यहाँ पे हुक मिल जाता है एक। सेंटर में देखें तो यहाँ पे रीडिंग लैम्प्स आ जाते हैं हैलोजन में ही, और हेडरेस्ट इसमें कोई भी एडजस्टेबल नहीं आता है, हालांकि तीन हेडरेस्ट दिए हुए हैं। और सेंटर में आर्मरेस्ट आ जाता है विद ट्विन कप होल्डर्स। अब पीछे से डैशबोर्ड व्यू की बात करें तो ऐसा कुछ व्यू मिल जाता है जो कि काफ़ी प्रीमियम और सटल लगता है, कुछ भी ज़्यादा फ्लैशी वगैरह नहीं दिया गया है।
तो बस यहीं तक थी आज की वीडियो। अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो, वरना feel free to contact the showroom जिनकी डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड हैं। बाकी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.